इस्राइल गाजा बॉर्डर के बिलकुल समीप हैं लगातार इस्राइल की तरफ से गाजा के अंदर 20 दिनों से हमले किये जा रहे हैं 7 अक्टूबर के बाद 20 दिन हो चुके हैं और हमें यहां आए हुए 18 दिन हो चुके हैं इस वक्त हम लोग एक ऐसी जगे पर मौजूद है जहां से आगे जाने की इजाज़त नहीं है क्योंकि यहां से गाजा बॉर्डर शुरू होता है हमारे पीछे के इलाके में यहां से महज कुछ मीटर और कुछ किलो मीटर की दूरी पर गाजा की शुरूआत हो जाती है और यह जो बगल में गाउं जैसा दिख रहा है निराम है यहां भी उस दिन हमला हुआ था तो यह पूरा का पूरा इलाका जो है sensitive area लेकिन आज हम आपको बताएंगे border के हर शहर ज्यादा तर गाउं से हमने आपको रिपोर्ट दिखाई है गोला बारू धमला दिखाया है रॉकेट्स दिखाए है जो होता है लेकिन आज आपको map के जरीए समझाएंगे यह इसराइल का map है इसके जरीए हम आपको समझाएंगे कि कहा है गाजा कितना चोटा है किस नाम से जाना जाते कैसे border लगता है इसराइल का लेकिन पहले आपको map के बारे में बता दे ताकि आपको समझने में आसानी होगी यह इ नीचे का हिस्सा, यानि दक्षिन का हिस्सा यहां दिखाया गया, यह देख सकते हैं, यह दक्षिन का हिस्सा दिखाया गया, लेकिन लिबनान एक बॉर्डर, सीरिया एक बॉर्डर, जॉर्डन एक बॉर्डर, डेट सी इधर है, नीचे यहां इजिप्ट, इधर इजिप्ट लगता है और इधर गाजा और यहां जेरुसेलम के आसपास के इलाके जो है यह वेस्ट बैंक है यह गाजा गाजा को ओपन एयर प्रीजन भी कहते हैं क्योंकि इतने ब्लॉकेड इसराइल की तरफ से एजिप्ट की तरफ से भी अभी राफा बॉर्डर खोला गया है ओपन एय देजिगार इसराइल कय लेकिन जेरुसेलम के आसपास ओपर बेथलयहम रंल्लम यहां आपको दिखेगा रंल्लम यह इसके उपर नाबलुस यह सब वैस्ट बैंक के इलाके है और यह गाजा है अब गाजा पे फोकस करते हैं है के सावती पूर में है घाजा इधर यामू मि अपने नाम सुनागा लेकिन इस्रायल की बॉडर कैसे लगती है यहां से यहां से लेकर यह लाइन जुआ रही है जो आपको देख रहें यहां तक यह मिसर है यह कुल 15 किलोमिटर की सिमा और जब साथ अक्टूबर को हुआ तो 51 किलो मीटर बॉर्डर पे लगातार हर चाहे शहर हो चाहे फिर गाउं हो उन सब पर हमला किया गया हम आपको बताते हम कहा है हम यहाँ है इस वक्त करम आप दिखाए देखिए हम कहा है यह एसडे रोट देख रहे हैं एसडे रोट से भी अंदर है महज 800 मीटर से लेकर एक गाजा के सिमा से दो क्रोसिंग है जिसको ब्लॉक कर रहा है यह इरेज क्रोसिंग है इरेज और यहां देखिए यह केरम सेलों क्रोसिंग है करम आपको दिखाएंगे करम सेलों इरेज क्रोसिंग गाजा के उत्तर में पढ़ता है और यह पूर्व में पढ़ता है जो कि दक् फुलर हुए है इस बार एक एके लोर्न हम आपको दिखाना चाहें हम एक लोर्ट तो बहुत नजदीक का सहर जिसे खाली करा दिया गया है आश के लॉन यहां है एक लॉन और तेल अवीव यहां है यहां logistics आपको अब करम नीचे आई है करम नीचे आ रही है करम नीचे आ रह 앉के पहले पढ़ता है यह सारे भूमध्यसागर के बगल के है ऐसके लॉन पढ़ता है नीचे फिर आप आएंगे तो इस तरफ एसडे राट पढ़ता है जो कि सबसे करीब का सर फो पूरी तरह से ट्रीवा खाली हो चुका है, यहां की आबादी 36,000 है, यहां अब देखे, जब हमला हुआ तो उस दिन इन सारे जगहों पर हमला किया, यहां से लेकर पूरे बॉर्डर पे हर जगह कटलेयाम मचाया गया, यह कुछ आपको नाम रेम, रेम का आपने नाम सुनाओगे, यहां आपको रेम दिख रहे है, करम आपको रेम दिखाईए, रेम, बेरी, फाराजा, यह सब छोटे-छोटे गाउं है, यह दूरी बिल्कुल कम है, यहां आपको इतनी दूरी जो लग रही है, यह दूरी बिल्कुल कम है, एक किलोमेटर कुस्ट तो बिल्कुल सटे हुएं इसमें से इलाके यह सारे पर हमला किया गया नीराम नीराम पर भी हमला किया गया जहां इस वक्त हम लोग मौझूद है open-ear prison कहा जाता है करम आपको दिखाएंगे इससे open-ear prison कहा जाता है क्योंकि इजराइल ने ब्लॉकेट कर रखा है भारत के भारत का कोई भी ऐसा राज्य नहीं है जो गाजा से छोटा हो कि अन्रशासित प्रदेश हैं जो गाजा से छोटे हैं लेकिन जीले भी बहुत कम है किसी भी राज्य का जीला ऐसा नहीं है जो गाजा से छोटा हो कितना छोटा गाजा है उसका अंदाजा लगा सकते हैं और अभी बता दिए अभी जो बड़ा हमला बड़ा रेट किया गया है वो किस इलाके में किया है देखे गाजा यहां है और बार बार इजराइल कह रहा है कि इस इलाके में जो रहने वाले लोग हैं वो इधर की और भागे नीचे की और भागे नीचे की और भागे नीचे की कि तरफ जाए राफा की तरफ जाए ताकि इस इलाके में जब हमला करें क्योंकि जो बॉर्डर है गाजा के जो हमास क्याता है कि यहां से गोले छोड़ते मिसाइल छोड़ते यहां से यहां से इधर छोड़ेंगे एसके लॉन पर छोड़ेंगे तेल अवीप पर छोड़ेंग विडियो देखेंगे टैंग यह पूरा एक 50 किलोमीटर का जो एरिया है यहां से लेके यहां तक यहां एक बफर जोन है जहां जाने की इजाज़त नहीं हम बफर जोन से पहले हैं इस वक्त जहां मौझूद है जहां इस मैप के जरी आपको दिखा रहे हैं और यह पूरा ओप किलोमीटर की दूरी है क्योंकि केवल इस्राइल का मैप है और इस्राइल बहुत छोटा देश है तो इतनी दूरी जो भारत के मैप में आपको दिखते हैं वह पचासो सो किलोमीटर में हो सकते लेकिन यहां महज एक से दो किलोमीटर की यह दूरी है इधर से घुसने की कोश वगावन्ट और उधिवन्तार्व। सब्सक्राइब से पहले जो अख्राइब घजा के लोग अंदर काम करने आते थे उन्हें जाने के आने की इजाज़त थी इसराइल में इसराइल के लोग नहीं जाते थे यहूदी नहीं जाते थे उन्हें आने की इजाज़त थी यह जो किरेम सरोम है यहां से सामान वस्तुएं आने जाने के जरूर इजाज़त थी कंट्रोल करता है इसराइल लेकिन इजराइल ने दोनों ब्लॉक कर दिया है, इंधन, सखाद और मेडिसिन को ब्लॉक कर रखा है, और राफा बॉर्डर से अब जा रहा है, तो ये पूरा का पूरा मैप के जरिए, हमने आपको समझाने की कोशिज की इजराइल के मैप के जरिए, बहुत छोटा सा देश, भारत म बहुत ऐसे कम राज्य हैं, जो इजराइल से छोटे हैं, गाजा, भारत में राज्यों के जो जिले हैं, उसमें बहुत कम ऐसे होंगे, शायद ना होंगे, जो गाजा से छोटे हैं, ज्यादा तर जिले गाजा से बहुत बड़े हैं, राज्यों के जिले की बात कर, दिल्ली क बहुत सारे ऐसे जिले हैं जो गाजा से छोटे किंडर्शासित प्रदेश है इसके लवाद दूसरे जो किंडर्शासित प्रदेश हैं वहां के जिले गाजा से छोटे हैं 365 स्क्वाइर किलो मीटर सिर्फ एरिया है लेकिन आबादी 20 लाग से ज्यादा है बहुत घनी आबादी वाला एरिया है इसराइल से बिल्कुल पिछड़ा है लेकिन इस इलाके ने अभी इसराइल के नाक में दम कर रखा है इसी को ओपन एयर प्रिजन कहते हैं जिसे हमने वहा गाजा इसराइल से कैसे जुड़ा हुआ है कैमरा परसन करम सिंग के साथ नीरज कुमार न्यूज एटिन इंडिया इसराइल गाजा बॉर्डर